हेलो एवरीवन, तो यहाँ पर आज हम देखेंगे कि एक डाइस एप्लीकेशन कैसे बनाते हैं Flutter में, जो कि क्लिक करने पे नंबर्स चेंज होने चाहिए वन टू सिक्स तक, इमेजेस चेंज होने चाहिए। ओके, डाइस एप्लीकेशन। तो यहाँ पे सबसे पहले Flutter का न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं हम लोग। तो एकदम मैं बेसिक से चालू करूँगा, सारी चीज़ों को बताऊँगा कि हर चीज़ का मतलब क्या-क्या होता है। ओके, तो यहाँ पर अभी जाते हैं हम लोग, फिनिश करते हैं और प्रोजेक्ट का नाम हम लोग कुछ भी दे देते हैं, जैसे डाइस एप्लीकेशन दे देता हूँ मैं, प्रोजेक्ट का नाम डाइस एप्लीकेशन। ओके, और यहाँ पे सब सिलेक्टेड रहने दो, Android iOS। ओके, फिनिश करता हूँ मैं प्रोजेक्ट को। तो यहाँ पे एक न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट हो रहा है यहाँ पे। तो यहाँ पर न्यू प्रोजेक्ट हमारा बन के आ गया है क्रिएट होके। ओके, तो इसमें सबसे पहला जो प्रोजेक्ट हमें Flutter की तरफ से मिलता है वो क्या होता है, अपना काउंटर एप्लीकेशन होता है, जो कि हमें काउंटर एप्लीकेशन तो चाहिए नहीं। ओके, तो इसको मैं हटा दूंगा यहाँ से पूरा, और बेसिक से हम लोग पूरा डिज़ाइनिंग करेंगे किसका, एक डाइस एप्लीकेशन किस तरह का होता है उसको हम लोग बनाएंगे यहाँ पे। तो सारी चीज़ों को मैं बनाऊंगा। तो यहाँ पे Android सिलेक्टेड है तो इसको हम लोग Flutter कर देंगे प्रोजेक्ट। ओके, फिर लिब फोल्डर में जाके हम लोग मेन फाइल में जाएंगे और मेन, मेन फाइल में और मेन फाइल में हमारे पास ये पूरा कोड है जो कि काउंटर एप्लीकेशन का कोड है। ओके, तो कि हम, हम पूरा कोड इसको हटा देते हैं। ओके, और सारी चीज़ों को लाइन बाय लाइन हम लोग करते हैं। सबसे पहला हमारा लाइन क्या होता है, वॉइड मेन, जो कि मेन फंक्शन होता है जहाँ से हमारा प्रोग्राम स्टार्ट होता है। ओके, अब इसके अंदर हमारे पास मेथड है रन ऐप करके, जो कि Flutter के ऐप को रन करने के लिए रन ऐप एक हमारे पास फंक्शन है। ओके, फिर ये कॉल होता है और ये रन ऐप क्या करता है, एक विजेट मांगता है, अपने पास एक विजेट मांगता है। ओके, देखो यहाँ पे क्या दिया है रन ऐप के अंदर, विजेट। तो हम इधर पे विजेट पास कर देंगे, जैसे मैंने विजेट लिख दिया माई ऐप, आप कुछ भी लिख सकते हो यहाँ पे। तो मैं माई ऐप लिख दिया और इसको क्लोज कर दिया। अभी ये विजेट हमें बनाना पड़ेगा। ओके, माई ऐप हम लोग ने यहाँ पे तो भेज दिए, लेकिन उसको बनाना पड़ेगा हमें। तो यहाँ पे हमारे पास दो टाइप के विजेट होते हैं, एक स्टेटफुल और एक स्टेटलेस। तो स्टेटलेस विजेट बनाने के लिए आपको एस टी एल लिखना है और इंटर दबाना है, स्टेटलेस विजेट बन जाएगा। और आपको स्टेटफुल विजेट बनाने के लिए आपको एस टी एफ लिखोगे तो स्टेटफुल विजेट आपको बन के आ जाएगा। तो इस केस में हमें स्टेटफुल विजेट बनाना है। क्यों? क्योंकि कभी भी हमें कोई भी चीज़ रेंडर करना है, वापस से उसका स्टेट चेंज करना है। जैसे डाइस है तो डाइस को क्लिक किया मैंने, वन से टू या सिक्स कुछ भी हो जाएगा, तो मतलब स्क्रीन चेंजेस हो रहा है, बार बार स्टेट उसका स्क्रीन का चेंजेस हो रहा है, तब हम लोग स्टेटफुल विजेट यूज़ करेंगे। अगर हमारा स्टैटिक पेज है उसके लिए हम लोग स्टेटलेस विजेट यूज़ करेंगे। ओके, तो यहाँ पर हम हमें क्या बनाना है, स्टेटफुल विजेट। तो इसका नाम दे देता हूँ मैं माई ऐप, जो कि हम लोग ने ऊपर ट्रांसफ़र किया है यहाँ पर रन ऐप के अंदर, तो माई ऐप मैंने यहाँ पर भेज दिया। ओके, इतना हो गया। अब यहाँ पे आ जाना है आपको डायरेक्टली, यहाँ पे रिटर्न में कंटेनर रिटर्न हो रहा है यहाँ पे। तो आपको सबसे पहले रिटर्न करना पड़ता है मटेरियल ऐप। सबसे पहले कोई भी आप Flutter ऐप बनाओगे तो आपको मटेरियल ऐप रिटर्न करना पड़ेगा। मटेरियल ऐप एक विजेट है जो कि हमें बेसिक लेआउट देता है Android एप्लीकेशन या iOS एप्लीकेशन का। ओके, तो इसके अंदर हमारे पास बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ हैं जो मिल जाती है हमें। जैसे यहाँ पर हमें राउट्स का एक मेथड मिल जाता है, टाइटल हम लोग डिफाइन कर सकते हैं, थीम डिफाइन कर सकते हैं। तो मटेरियल ऐप के अंदर हम लोग थीम थीम डिफाइन कर सकते हैं ऐप का। ओके, और लोकलाइजेशन कर सकते हैं, जो लैंग्वेज चेंजेस होते हैं, तो वो सारी चीज़ें हमें मटेरियल ऐप के अंदर मिलती है। तो एक सबसे मेन तो सबसे मेन प्रॉपर्टी होता है होम होम ओके। तो होम में हम लोग पास करेंगे स्कैफोल्ड विजेट। तो स्कैफोल्ड विजेट हम क्या है मैं बताता हूँ आपको। स्कैफोल्ड विजेट क्या है, आप नहीं भी यूज़ कर सकते हो तो भी चलेगा। स्कैफोल्ड विजेट क्या है, स्कैफोल्ड विजेट के अंदर हमें क्या क्या बेसिक प्रॉपर्टीज़ मिल जाती है, जैसे bottom navigation bar, bottom sheet, background colour, आपके ऐप का कलर क्या है वो आप डायरेक्टली डिफाइन कर सकते हो। स्कैफोल्ड के अंदर आपको ड्रावर मिल जाएगा जो कि बना बनाया ड्रावर रहेगा। आप ऐप बार डायरेक्टली यूज़ कर सकते हो स्कैफोल्ड के अंदर। अदरवाइज ये स्कैफोल्ड नहीं यूज़ करोगे तो सारी चीज़ें आपको कस्टम बनानी पड़ेंगी। ओके, जैसे app bar, floating action button, सारी चीज़ें आपको कस्टम बनानी पड़ेंगी अगर आप स्कैफोल्ड विजेट नहीं यूज़ कर सकते हो तो। ओके, तो यहाँ पर मेरे पास ऐप बार डायरेक्ट एक प्रॉपर्टी है, तो ऐप बार मैं ले लेता हूँ और ऐप बार एक विजेट लेता है ऐप बार, तो ऐप बार दे देता हूँ। और ऐप बार के अंदर हमारे पास प्रॉपर्टी होता है टाइटल। टाइटल क्या करता है, एक टेक्स्ट लेता है, तो टेक्स्ट के अंदर मैं दे देता हूँ डाइस एप्लीकेशन। ओके, हमारा डाइस एप्लीकेशन है, डाइस एप्लीकेशन मैंने लिख दिया यहाँ पे, हो गया। अभी स्कैफोल्ड क्या करता है, बॉडी भी लेता है। तो अभी मैं इसको रन करके देखता हूँ, फिर आपको ज़्यादा अच्छे समझेगा कि क्या हो रहा है यहाँ पर। ओके, तो इसको रन करते हैं हम लोग अभी। तो यहाँ पे थोड़ी सी बेसिक चीज़ें आपको मैं तब तक के लिए बता देता हूँ। जैसे यहाँ पर की कंस्ट्रक्टर में है, तो की आप अभी यूज़ भी कर सकते हो, नहीं भी यूज़ कर सकते हो। जब की का ज़रूरत पड़ेगा तब हम लोग की यूज़ करते हैं, अदरवाइज़ आप की यहाँ पे नहीं पास करोगे तो भी चलेगा। ओके, फिर उसके बाद यहाँ पे मेथड है हमारे पास क्रिएट स्टेट। क्रिएट स्टेट एक ऐसा मेथड है, लाइफ साइकिल मेथड है स्टेटफुल विजेट का, जो कि हमें स्टेट क्रिएट करने में बार बार मदद करता है। जैसे आपका एप्लीकेशन में बार बार स्टेट चेंजेस हो रहे हैं, तो ये क्रिएट स्टेट उसको मदद करता है रीबिल्ड कराने में। ओके, फिर वापस एक क्लास है माई ऐप स्टेट करके, फिर ये हमारे पास मेथड है बिल्ड मेथड, जो कि लाइफ साइकिल मेथड है बिल्ड मेथड। तो ये जब भी यूआई जनरेट होता है तो ये बिल्ड मेथड के अंदर ही हम लोग यूआई का पार्ट लिखते हैं। ओके, और ये अंदर इसके पास किया बिल्ड कॉन्टेक्स्ट कॉन्टेक्स्ट, तो इसके बारे में अलग से सेपरेट वीडियो बना दूंगा, लेकिन अभी के लिए मैं बता देता हूँ यहाँ पे कॉन्टेक्स्ट, बिल्ड कॉन्टेक्स्ट क्या होता है कि ये आपके स्क्रीन का विजेट का जानकारी रखता है। जैसे अगर एक पेज से मुझे दूसरे पेज पे जाना है तो दूसरे पेज पे कैसे पता चलेगा कि मैं फर्स्ट वाले यही वाले पेज से यहाँ पे आया हूँ, तो हम लोग को कॉन्टेक्स्ट भी साथ में पास करना पड़ता है एक पेज से दूसरे पेज पे। ओके, तो अभी के लिए आप समझ सकते हो कि ये लोकेशन विजेट ट्री का लोकेशन रखता है अपने आप में। ओके, लोकेशन रखता है या इंफॉर्मेशन रखता है विजेट का। तो कॉन्टेक्स्ट में क्या होगा, माई ऐप विजेट का इंफॉर्मेशन होगा, और विजेट क्या होता है, क्लास ही होता है, यानी widget is a class. Okay, तो ये रन हो रहा है अभी भी हमारा, तो रन हो जाने देते हैं इसको।
तो यहाँ पर हमारे पास एप्लीकेशन अपना बिल्ड हो गया है, तो जिसमें हमने स्कैफोल्ड के अंदर ऐप बार दिया है, ऐप बार के अंदर टाइटल टेक्स्ट हमने डाइस एप्लीकेशन दिया है। ओके, अभी जो स्कैफोल्ड है, स्कैफोल्ड के अंदर एक प्रॉपर्टी होता है बॉडी, जो कि ये आपको वाइट स्क्रीन दिख रहा है, ये बॉडी है। ओके, तो इसके अंदर हम लोग बॉडी पास करेंगे, ऐप बार के अंदर नहीं, सॉरी स्कैफोल्ड के अंदर। तो स्कैफोल्ड का ब्रैकेट यहाँ पे ख़त्म हो रहा है, तो ऐप बार के बाहर हम लोग लिखेंगे बॉडी, और बॉडी में सॉरी बैकग्राउंड कलर नहीं हमें देना है, बॉडी देना है, बॉडी ठीक है, बॉडी नहीं आ रहा है तो देख लेते हैं हम लोग। तो बॉडी में हम क्या पास करेंगे, बॉडी में हमें क्या चाहिए, और डाइस का एक इमेज चाहिए। तो अभी इमेज ऐड करके हम लोग देखते हैं सबसे पहले। ओके, सबसे पहले इमेज ऐड करते हैं। तो हम लोग, मैंने डाउनलोड करके रखा है इमेज, आपको दिखा देता हूँ मैं। तो हमारे पास ये एप्लीकेशन के इमेजेस है, जो कि तो ये हमारे पास इमेजेस है डाइस के, डाइस वन, डाइस टू इस तरह से दिखेगा। ओके, तो मैं क्या करूँगा, सिंपली मैं एक फोल्डर में रख देता हूँ डाइस, डाइस सिक्स डाइस है हमारे पास, इमेजेस है सिक्स डाइसेस के, सिक्स डाइस के इमेजेस है हमारे पास, one two three four five six. Okay, तो ये पूरा का पूरा फोल्डर जो है डाइस का, ये मैं उठा के डायरेक्टली एप्लीकेशन में भेज दूंगा। आपको कर देना है प्रोजेक्ट में डायरेक्टली। ओके, प्रोजेक्ट में मैंने डायरेक्टली भेज दिया यहाँ पे, तो इसको आपको रिफैक्टर कर देना है। तो ये प्रोजेक्ट में हमारे पास आ जाएगा डायरेक्टली। कहाँ पे गया डाइस, तो क्लोज करते हैं और इसको वापस से हटाते हैं। तो यहाँ पे डाइस आ गया, आपको दिख रहा होगा। ओके, सारे डाइसेस आ गए यहाँ पे, और एक फोल्डर ऐड हो गया यहाँ पे डाइस करके। तो डाइस फोल्डर के अंदर हमारे पास क्या है, ये सारे इमेजेस है, सिक्स इमेजेस है। और कभी भी आप इमेज ऐड करोगे अपने प्रोजेक्ट में या फॉन्ट ऐड करोगे तो उसको आपको डिपेंडेंसी में, आप अगर कोई भी पैकेज इंस्टॉल करते हो या फॉन्ट देते हो, कुछ भी देते हो, इमेजेस देते हो, तो उसको आपको पबस्टैक यामल में जाके लिखना पड़ेगा उसका पाथ। ओके, तो हम लोग यहाँ पे लिखते, देखो यहाँ पे एसेट्स है, तो आपको एसेट्स जो दिख रहा है यहाँ पे इसको अनकमेंट कर देना है सिंपली। ओके, तो अनकमेंट कर देता हूँ मैं, एसेट्स को अनकमेंट कर दिया, और ये यूजेस के नीचे ही से स्टार्ट होना चाहिए अपना एसेट्स। ओके, और इसको भी एक एक आगे बढ़ा देते हैं हम लोग। ये पार्ट हटा हटा देते हैं, ये इमेज ये तो टेम्प्रेरी था। और ये सारे डाइस, ये डाइस फोल्डर है तो इसके अंदर सारे इमेजेस है, तो सारे इमेजेस का हमें पाथ देने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ मैं डाइस भी लिख दूंगा तो भी ये सारे लोग को एक्सेस कर सकता है। ओके, तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, पूरा पार्ट हटा देता हूँ और इसके बदले लिख देता हूँ डाइस और स्लैश दे देता हूँ। ओके, तो ये क्या होगा, डाइस के जितने भी फोल्डर के इमेजेस होंगे वो सारे लोग को एक्सेस कर सकता है। तो ये लिखने के बाद आपको पब गेट कर देना है बस। ओके, और ध्यान रहे आपको ये बराबर एस के नीचे ही स्टार्ट होना चाहिए ऐसे। ओके, तो पब गेट मैंने कर दिया, तो अभी ये पब गेट हो जाएगा, फिर इसको हम लोग एक्सेस कर सकते हैं अपने प्रोजेक्ट में सारे इमेजेस को। तो यहाँ पे जाते हैं अभी हम लोग आगे कंटिन्यू करते हैं। तो बॉडी के अंदर हम लोग लिखेंगे इमेज डॉट एसेट।
इमेज डॉट एसेट क्यों लिखेंगे, क्योंकि हमारे पास फोल्डर्स में एसेट्स में इमेजेस है। अगर इमेज डॉट नेटवर्क, हमें नेटवर्क इमेज यूज़ करना है तो हम लोग इमेज डॉट नेटवर्क लिखेंगे। ओके, अभी तो हमें एसेट्स इमेज चाहिए तो एसेट्स इमेज, एसेट्स इमेज के अंदर क्या लेता है, ये पाथ लेता है। इमेज का पाथ क्या है, तो डायरेक्टली आपको दिख रहा है साफ साफ पाथ क्या है, ये फोल्डर है डाइस और डाइस के अंदर ये इमेज है। ओके, तो मैं डायरेक्टली लिखूंगा डाइस, फोल्डर का नेम स्लैश और इमेज का नेम, इमेज का नाम क्या है, dice one dot P N G. Okay, इतना हो गया। बस इसको रन करके देख लेते हैं अभी हम लोग। कंट्रोल सेव किया मैंने, कंट्रोल सेव करूँगा, कमांड सेव करूँगा तो मुझे हॉट रिलोड हो जाएगा। और यहाँ पर मुझे इमेज दिख नहीं दिख रहा है। ओके, दिख रहा है, काफ़ी बड़ा इमेज हो गया है, तो हमें इसे छोटा करना है थोड़ा सा। तो छोटा करने के लिए हमें इसके अंदर प्रॉपर्टी है हमारे पास, साइज करके या हाइट विथ करके प्रॉपर्टी है, वो देख लेते हैं हम लोग यहाँ पे। ओके, साइज करके है नहीं है। ओके, अब विथ और हाँ विथ है हमारे पास, हंड्रेड दे देता हूँ विथ में, और हाइट भी है हमारे पास, इसको हंड्रेड दे देता हूँ इमेज को, और कंट्रोल सेव करता हूँ। तो इसका हाइट छोटा हो गया, काफ़ी छोटा हो गया, लेकिन इसको मैं क्या करता हूँ टू हंड्रेड कर देता हूँ, हाइट एंड विथ टू हंड्रेड कर दिया। Okay, two hundred is okay. Okay, अभी ये जो इमेज है बीच में आना चाहिए, तो बीच में आना चाहिए तो मैं इमेज को क्या करूँगा, सेंटर से रैप कर दूंगा। तो यहाँ पे क्या मैं सेंटर से इसको रैप कर दूंगा। सेंटर विजेट कहाँ पे, यहाँ पे सेंटर से रैप कर दिया और कंट्रोल सेव करूँगा तो ये क्या होगा, सेंटर में आ जाएगा। तो सेंटर में आ गया। अभी ये तो फर्स्ट इमेज है। ओके, अगर ये यहाँ पे मैं टू लिख दूँ, अगर डाइस टू, तो सेव करूँ तो क्या होगा, यहाँ पे डाइस टू आ जाएगा। ओके, डाइस टू आ गया। तो ये मुझे क्या करना है कि इसके क्लिक पे क्लिक पे एक रैंडम फंक्शन मुझे बनाना है। रैंडम फंक्शन से क्या करना है, मुझे वन से लेके छः तक नंबर्स रैंडमली जनरेट होने चाहिए। ओके, तो मैं क्या करूँगा, इस इमेज को क्लिकेबल बनाता हूँ, मतलब इसको क्लिकेबल बनाता हूँ, मतलब टैप करना है मुझे। तो किसी भी चीज़ को क्लिकेबल बनाना है तो उसको हमें रैप करना पड़ता है इंक वेल विजेट से। तो इसको मैं रैप किया विजेट से और इसको लिख दूंगा इंक वेल। किसी भी चीज़ को आपको टैपेबल बनाना है तो आप इंक वेल उसको रैप कर दो। ओके, और इसके अंदर हमें प्रॉपर्टी मिल जाते हैं बहुत सारे। देखो क्या क्या प्रॉपर्टी है हमारे पास, ऑन टैप है, ऑन डबल टैप है, ऑन लॉन्ग प्रेस है, ये सब हमारे बहुत सारे प्रॉपर्टीज़ है। ओके, तो मैं सिंपली ऑन टैप ही यूज़ करूँगा, ऑन टैप यूज़ करता हूँ। और ऑन टैप में मुझे क्या करना है कि ये जो नंबर है यहाँ पे, तो इसमें मैं पास कर देता हूँ इंडेक्स, इंडेक्स लिख देता हूँ यहाँ पे। इंडेक्स क्या है, अभी इनिशियली ऊपर मैं डिफाइन कर देता हूँ यहाँ पर। Okay, int index equal to one. अभी इंडेक्स का वैल्यू क्या है, वन। ओके, इंडेक्स का वैल्यू क्या है, वन। तो यहाँ पे क्या आएगा, वन। और इसको मैं सेव करता हूँ अगर मैं, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। ओके, वन आ गया क्योंकि इंडेक्स का वैल्यू वन है। अभी ऑन टैप, जैसे ही मैंने इसको टैप किया तो मुझे ये वैल्यू इंडेक्स का चेंज हो जाना चाहिए। ओके, मतलब इंडेक्स का वैल्यू चेंज हो जाना चाहिए, मतलब कुछ और आ जाना चाहिए यहाँ पे जैसे ही टैप करूँगा तो। तो उसके लिए मेरे पास फंक्शन है रैंडम करके, रैंडम। तो ये रैंडम क्या है, मैथ का ऑपरेशन इसके लिए इम्पोर्ट करना पड़ेगा हमें मैथ लाइब्रेरी को। मैथ लाइब्रेरी को इंपोर्ट किया मैंने। अब इसके आगे मैं लिखूँगा डॉट Next to int, next to int, और ये क्या बोलता है कि मैक्सिमम कितना नंबर चाहिए आपको। मैं बोलूँगा फाइव नंबर मैक्सिमम चाहिए मुझे। लेकिन अगर मैं फाइव लिखता हूँ तो ये जीरो से लेके फाइव तक जाएगा। ओके, अगर मैं यहाँ पे छः लिखता हूँ, अगर यहाँ पे छः लिखता हूँ तो ये जीरो से लेके छः तक जाएगा। ओके, तो मुझे क्या करना है, जीरो से लेके पाँच ही तक मैं जाऊँगा, बट इसमें प्लस वन ऐड कर देता हूँ हमेशा। तो ये क्या होगा, ये जैसे जनरेट किया, मान लो ये जनरेट किया जीरो, तो आंसर क्या आएगा इसका, zero plus one is one. अगर इसने जनरेट किया फाइव तो five plus one is six. Okay, और उससे फाइव के ऊपर तो जनरेट करेगा ही नहीं, और जीरो तो आएगा ही नहीं, क्योंकि जीरो आएगा अगर तो जीरो प्लस वन क्या होता है, वन होता है, तो इसमें वन चला जाएगा। अगर वन आया इसके जगह पे तो one plus one is two, तो इंडेक्स में टू चला जाएगा, तो ये ऑटोमेटिक जनरेट हो जाएगा। ओके, जैसे मैं यहाँ पे आपको प्रिंट भी करके दिखा देता हूँ, प्रिंट इंडेक्स, देखो अभी क्या होगा। इन, इंडेक्स प्रिंट किया मैंने जैसे, और इसको कंसोल को थोड़ा सा ऊपर करता हूँ और यहाँ पे रन पे आ जाते हैं हम लोग, और इसको सेव करते हैं। सेव किए तो अभी इंडेक्स का वैल्यू क्या है, वन है। अब मैं यहाँ पे इसको टैप करता हूँ तो देखो जैसे ही टैप किया तो ये क्या होना चाहिए, इंडेक्स यहाँ पे प्रिंट होना चाहिए। तो टैप किया तो वन आया, वापस से टैप करता हूँ तो यहाँ पे देखो थ्री आया, चेंज हुआ इंडेक्स। वापस से टैप करता हूँ तो फोर हुआ, फाइव थ्री हुआ, लेकिन ये चेंज नहीं हो रहा है। ओके, इंडेक्स तो चेंज हो जा रहा है, बट यहाँ पे इंडेक्स का वैल्यू ये असाइन नहीं हो रहा है। तो इंडेक्स का वैल्यू असाइन नहीं हो रहा है जहाँ जहाँ पे इंडेक्स यूज हुआ है, तो उसके लिए हम लोग करते हैं सेट स्टेट। सेट स्टेट एक मेथड है जो कि सारे जगह पे वेरिएबल जो भी आपको चेंज करना है वो सारे जगह पे वेरिएबल अपडेट हो जाएगा। ओके, तो इसको मैं अभी डिलीट करता हूँ और ये जो लाइन है इसको मैं सेट स्टेट के अंदर लिख देता हूँ। सेट स्टेट, सेट स्टेट एक मेथड है जो सारे जगह पे वेरिएबल अपडेट कर देगा आपका। ओके, तो इसको उठा के मैं सेट स्टेट के अंदर रख देता हूँ। तो ये अभी इंडेक्स का वैल्यू कितना भी आने दो, अब ये इंडेक्स जहाँ जहाँ पे यूज़ हुआ है सारे जगह पे वो चेंज कर देगा। जैसे मैं इस कंट्रोल सेव करता हूँ, कंट्रोल सेव किया, अभी देखो तीन हो गया। अभी मैं इसको टैब जैसे ही करूँगा, टैब जैसे ही किया मैंने तो देखो फाइव हो गया। क्यों फाइव हुआ? क्योंकि इसमें इंडेक्स का वैल्यू ऑटोमेटिक जनरेट होकर फाइव गया, और ये फाइव कहाँ पर भी होगा तो वहाँ पर जाके अपडेट हो जाएगा। तो यहाँ पे फाइव आया, तो ये इमेज एसेट का जो पाथ है वो फाइव वाला अपना क्या है, ये फाइव वाला इमेज ये है। ओके, तो इस तरह से देखो चेंज हो रहा है किस तरह से टैप करने पे। ओके, तो इस तरह से ये एप्लीकेशन बन गया अपना डाइस का एप्लीकेशन। ओके, तो इस तरह से आपको करना है dice application using set state method. तो आपके लिए एक टास्क मैं दे देता हूँ। तो आपके लिए एक टास्क है कि आपको दो डाइस का एप्लीकेशन बनाना है। जैसे मैंने सिंगल डाइस एप्लीकेशन है ना ये, तो आपको इसके बाजू में भी एक डाइस रहना चाहिए जिसके एक किसी एक को भी क्लिक करो लेकिन दोनों चेंज होना चाहिए। ओके, तो ये आपके लिए टास्क है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें दोस्तों में। Thanks for watching. और अगर आपको कहीं पे डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हो। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.